अब बदलेगी गांव की तस्वीर, मुख्यमंत्री ग्रामीण सोलर स्ट्रीट लाइट योजना का हुआ शुभारंभ। bihar की राजधानी पटना से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मुख्यमंत्री ग्रामीण सोलर स्ट्रीट लाइट योजना का शुभारंभ रिमोट बटन दबाकर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किया। कार्यक्रम के दौरान उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव भी कार्यक्रम में मौजूद थे। वहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा, सोलर स्ट्रीट लाइट योजना की शुरुआत होने से गांव की तस्वीरें पूर्ण रूपेण बदल जाएगी। इसी बेगूसराय के बाद नाथनगर में जमकर चली कई राउंड गोलियां, सिल्क व्यवसायी की मौत, पूरा इलाका दहशत में। बीते दिनों एसएसपी बाबूराम ने बेगूसराय में 10 लोगों की गोली मारे जाने की घटना को लेकर bhagalpur के भी पूरे इलाके में हाई अलर्ट कर दिया था, परंतु अपराधियों का मनोबल इतना सर चढ़कर बोल रहा है कि उन्हें प्रशासन का थोड़ा भी खौफ नहीं। बेगूसराय का मामला ठंडा भी नहीं पड़ा कि bhagalpur में दहशत का माहौल तैयार हो गया। आपको बता दें कि bhagalpur के नाथनगर में केबी लाल चौक से एक बड़ी घटना सामने आई है। अपराधियों ने नाथनगर के केबी लाल चौक पर पहले लगातार कई फायरिंग की, वहीं अपने चाचा की दुकान से वापस लौट रहे सिल्क व्यवसायी मोहम्मद अल्फज को अपराधियों ने गोलियों से छलनी कर दिया। उसके बाद परिजनों ने आनन फानन में उसे जवाहरलाल नेहरू चिकित्सा महाविद्यालय मायागंज अस्पताल में लाया गया, परंतु तब तक बहुत देर हो चुकी थी। फिलहाल घटनास्थल पर bhagalpur के वरीय पुलिस अधीक्षक बाबूराम सहित कई पुलिस पदाधिकारी और पुलिस के जवान पहुंच चुके हैं। नाथनगर का केवी लाल चौक मानो पुलिस छावनी में तब्दील हो गया हो। पुलिस स्थानीय लोगों से पूछताछ कर रही है, साथ ही नजदीकी कई चीजों की जांच भी की जा रही है। सीसीटीवी फुटेज भी खंगाला जा रहा है। वहीं स्थानीय लोगों का कहना है कि एकाएक फायरिंग होना शुरू हो गया। जब तक हम लोग बाहर आए तब तक अपराधियों ने सिल्क व्यवसायी मोहम्मद अल्फज को गोली से छलनी कर फरार हो चुका था।
एक व्यवसायी की यहाँ गोली मारकर हत्या कर दी गई है नाथनगर में। इस पे यहाँ जो खाली खोखा है काफ़ी संख्या में मिला है और लगता है चार गोली लगी है, तो हॉस्पिटल में ले जाते के क्रम में उनकी डेथ हो गई है। तो ऐसा लग रहा है कि जो भी लोग थे वो हत्या करने के इरादे से ही आए थे। तो अभी जांच की जा रही है और जल्दी ही इसका उद्भेदन करके अपराधी की गिरफ्तारी सुनिश्चित की जाएगी।
bihar की इतिहास परिषद द्वारा दो दिवसीय अधिवेशन का हुआ आयोजन। bihar इतिहास परिषद द्वारा तिलका मांझी bhagalpur विश्वविद्यालय अंतर्गत तेज नारायण बनेली महाविद्यालय bhagalpur में दो दिवसीय दसवां अधिवेशन का आयोजन विश्वविद्यालय के बहुउद्देशीय प्रसार में आयोजित की गई। यह अधिवेशन 15 सितंबर से 16 सितंबर तक चलेगा। कार्यक्रम की शुरुआत विश्वविद्यालय के कुलपति से प्रारंभ हुआ। उसके बाद सभी मुख्य अतिथियों और विशिष्ट अतिथियों में कांग्रेस विधायक दल के नेता अजित शर्मा, मुंगेर विश्वविद्यालय के कुलपति तिलका मांझी, bhagalpur विश्वविद्यालय के प्रति कुलपति सहित गणमान्य लोगों ने सामूहिक रूप से दीप प्रज्वलन कर कार्यक्रम की शुभारंभ की।
अपर समाहर्ता सह अपर जिला दंडाधिकारी और bhagalpur के सीएस ने अनुमंडलीय अस्पताल का किया औचक निरीक्षण। bhagalpur के अपर समाहर्ता सह अपर जिला दंडाधिकारी शिवकुमार सैव व सिविल सर्जन उमेश शर्मा अनुमंडलीय अस्पताल नवगछिया का औचक निरीक्षण किया। इस क्रम में दोनों पदाधिकारियों ने अस्पताल के पदाधिकारियों के साथ बैठक कर विभिन्न तरह की सुविधाओं की समीक्षा भी की। अपर समाहर्ता शिवकुमार सैव ने समीक्षा और निरीक्षण कार्यक्रम के बाद मीडिया कर्मियों से मुखातिब होकर बताया कि अस्पताल में सफाई, रोगी की देखभाल व इलाज जैसे विभिन्न प्रकार के बिंदुओं पर सीएस के साथ समीक्षात्मक बैठक की गई, जहां निर्देश दिया गया है कि सबसे पहले साफ सफाई, आने वाले मरीजों की भर्ती व इलाज के लिए समुचित प्रबंध रखा जाए, शुद्ध पेयजल नहीं होने की व्यवस्था पर बोले जहां भी कमी है वहां पानी की व्यवस्था रखा जाए। न्याय की गुहार लगाने वृद्ध महिला पहुंची एसएसपी कार्यालय। कभी दबंगों ने महिला को डायन बताकर पीटा था और नौ वर्षीय पुत्र को बेरहमी से पीट पीट कर मार डाला था। अब केस उठाने की दे रहा धमकी। एक माँ का दर्द कौन समझ सकता है, यह आप भली भांति जानते हैं। आज फिर एक माँ रो रो कर अपने बुरा हाल कर लिया अपने बेटे को न्याय दिलाने के लिए। दरअसल यह मामला जगदीशपुर थाना क्षेत्र के भवानीपुर का है, जहां एक महिला को डायन बताकर गांव के ही दबंगों के द्वारा पिटाई कर दी गई थी, जिसके बाद उसने जगदीशपुर थाना में लिखित आवेदन दिया था। दबंग के द्वारा बार-बार केस उठाने की धमकी मिल रही थी। केस वापस नहीं लेने पर उसके नौ वर्षीय पुत्र अखिलेश कुमार की भी जमकर पिटाई कर दी, जिससे उसकी मृत्यु हो गई।
मेरे भाई नौ साल का था अखिलेश कुमार को ईंट से और मुंह में कुचल के निर्मम तरीके से हत्या कर दिया है सर।
उसने लिखित शिकायत भी जगदीशपुर थाने में दी, लेकिन कोई सुनवाई नहीं की गई, जिसको लेकर कई बड़े अधिकारियों से मिला और कोर्ट में भी केस दर्ज
और चार महीना बीत गया, अभी तक गिरफ्तारी एक भी नामजद का नहीं हुआ है।
कौन लोग इसमें आरोपी हैं?
कराया गया, जहां से कोर्ट ने उसे एक गार्ड
कौन लोग
जयराम मंडल, बिहारी यादव, डीजल तांती, अशोक शाह, चंपा देवी, महेंद्र था।
प्रोवाइड किया उसकी सुरक्षा को लेकर। लेकिन दबंग कहां रुकने वाले थे, फिर से वही धमकी मिलने लगी, जिसको लेकर
हत्या का कारण क्या था आपके भाई?
हत्या का कारण यह था कि मेरी माँ को डैन कह के मारता था।
एसएसपी कार्यालय पहुंची और एसएसपी बाबूराम ने टीम गठित करके अपराधियों को गिरफ्तार करने का आदेश दिया। अब देखना यह है कि इस मां को कब तक इंसाफ मिलता है।
मेरी माँ को डैन कह के मारता था। उस वजह से बिहारी यादव पंचायती किया, सोलह हजार रुपया लिया, उसका केस चल रहा है, केस भी किए, पर अभी तक वो भी केस में कहीं कुछ नहीं हुआ, नहीं गिरफ्तारी उनका हुआ।
स्थानीय पुलिस क्या कर रही है आप लोगों
कुछ नहीं सर, बोल रहा है कि पकड़ेंगे पकड़ेंगे। आज देखिए चार महीना हो गया, अभी तक एक भी नामजद अपराधी को नहीं पकड़ा। अगर किसी अधिकारी का बेटा रहता तो सर दो दिन में गिरफ्तार कर देता।
अभी एसएसपी साहब से आपकी मुलाकात हुई है, क्या बात हुई?
सर बात सर बोला कि ठीक है, हम गिरफ्तारी के लिए ऑर्डर दे रहे हैं और गिरफ्तारी होगा।
क्या आप लोगों को धमकी उमकी भी मिलता है?
जी सर, कल खाना मेरे घर पे आया था, कह रहा था कि मेरे भाई को तुम्हारा मम्मी को बोलो कि मेल मोप करेगा ना, मेरा बेटा का नाम कटवा देगा, ना तो तुमको घर में घुस के मार देंगे।
क्या कह रहा था? केस उठाने का दबाव बना रहा था।
जी सर, कल खाना बिहारी यादव भी मोटरसाइकिल से बाइक से पीछा कर रहा था।
आज एसएसपी साहब आश्वासन दिए गिरफ्तारी के लिए।
जी सर।
इससे पहले भी गए थे किसी अधिकारी के पास?
जी, सबके पास गए थे सर, कोई कुछ नहीं किया। आज फिर आए, कई बार आ चुके थे, आज आए तो बोला ठीक है होगा गिरफ्तारी।
टीम का गठन किया गया है गिरफ्तारी के लिए।
जी जी।
क्या नाम है आपका?
संतोष कुमार, भवानीपुर, थाना जगदीशपुर।
कहाँ के रहने वाले हैं? जिस भाई का हत्या हुआ उसका क्या नाम है?
अखिलेश कुमार, नौ साल का था।
विश्वेश्वरैया जयंती एवं अभियंता दिवस पर संयुक्त भवन के कंबाइंड बिल्डिंग में हुआ भव्य सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन। विश्वेश्वरैया जयंती अभियंता दिवस पर आज अभियंत्रण सेवा समन्वयन समिति की ओर से भागलपुर के कंबाइंड बिल्डिंग के विश्वेश्वरैया परिसर में भव्य सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। संस्थान के मुख्य संरक्षक इंजीनियर दिनेश प्रसाद ने डॉक्टर एम विश्वेश्वरैया की एक सौ इकसठवीं जयंती और छप्पनवें अभियंता दिवस समारोह को लेकर सबको बधाइयां दी। वहीं कार्यक्रम का उद्घाटन बिहार सरकार के भवन निर्माण विभाग के अवकाश प्राप्त विशेष सचिव इंजीनियर कश्यप कुमार गुप्ता ने समारोह के मुख्य अतिथि के रूप में अरविंद कुमार अभियंत्रण महाविद्यालय के प्राचार्य पुष्पलता, झारखंड के पेयजल अभियंता ओम प्रकाश उपस्थित थे। कार्यक्रम के दौरान सबसे पहले विश्वेश्वरैया की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर पुष्पांजलि की गई। उसके बाद अभियांत्रिकी गोष्ठी का आयोजन हुआ। उसके बाद सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में भागलपुर रेडियो स्टेशन के कलाकार के साथ साथ देवघर, दुमका और स्थानीय कलाकारों ने अपनी प्रस्तुति दी। भारत की जनवादी नौजवान सभा के द्वारा केंद्र सरकार की जन विरोधी नीतियों एवं बढ़ती महंगाई को लेकर की गई बैठक। भारत की जनवादी नौजवान सभा डीवाईएफआई भागलपुर द्वारा केंद्र सरकार की जन विरोधी नीतियों एवं बढ़ती महंगाई अग्निपथ योजना के खिलाफ राज्यव्यापी कार्यक्रम के तहत भागलपुर रेलवे स्टेशन पर डीवाईएफआई की सीमा राज की अध्यक्षता में संपन्न हुई। इस बैठक को डीवाईएफआई के पूर्व राज्य कमेटी सदस्य मनोज कुमार गुप्ता ने संबोधित करते हुए कहा कि आज केंद्र सरकार के कारण चार करोड़ लोग बेरोजगार हो गए हैं, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा बोला गया था कि प्रति वर्ष दो करोड़ लोगों को रोजगार दिया जाएगा। विदेश में भारत का जो काला धन है वापस लाकर प्रत्येक व्यक्ति को पंद्रह पंद्रह लाख रुपए उनके खाते में दिया जाएगा।